दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं EDU BAGICHA। तो दोस्तों आज हम लोग एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर टीथ के बारे में समझेंगे, जो कि हमारे भोजन करने से लेकर और पचने तक वो हमारे काम में मदद करता है। तो आइए देखते हैं दांत क्या है, कितने प्रकार के हैं और इसके बारे में और सारे डिटेल्स को देखते हैं। सबसे पहले स्टडी ऑफ टीथ, ये जो दांत, दांत है, इस दांतों के अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं, ओडोंटोलॉजी कहते हैं। दांतों के अध्ययन को ओडोंटोलॉजी कहते हैं। डॉक्टर्स, जितने सारे दांत के डॉक्टर्स होंगे, आप लोग सुने होंगे कि डेंटिस्ट उनको बोला जाता है। बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट कि डेंटिस्ट बोला जाता है उन लोगों को, लेकिन एक और शब्द का इस्तेमाल किया जाता है ओडोंटोलॉजिस्ट। इसी ओडोंटोलॉजी से मिलके बना है ओडोंटोलॉजिस्ट। और दांतों के डॉक्टर को या तो हम डेंटिस्ट बोल सकते हैं और ओडोंटोलॉजिस्ट बोल सकते हैं। ये डेंटिस्ट एक्चुअली बोलते क्यों हैं? तो डेंटिस्ट दांत का जो इंटरनल पार्ट होता है वो डेंटाइन से बना होता है और उसी डेंटाइन से ये डेंटिस्ट बना है। क्लियर? अब देखते हैं ये दांत जो है स्ट्रॉन्ग टिश्यू से मिलके बना होता है। दांत ह्यूमन बॉडी में जितने सारे दांत होते हैं वो सारे दांत जो है स्ट्रॉन्ग टिश्यू से मिलके बना होता है, जिसका सबसे कठोर पार्ट की अगर बात की जाए, दांत में अगर सबसे कठोर पार्ट हो, दांत क्या वो होल बॉडी की बात की जाए तो ये इनामेल होता है। ये enamel strongest part, parts of body होता है, जो कि एक्सटर्नल पार्ट होता है। यानी अगर दांत का एक, अगर एक दांत का फिगर अगर हम लोग देखें इस तरह से, अगर एक दांत का फिगर अगर देखा जाए तो इसमें ये जो बाहरी परत होता है, यही बाहरी परत जो है वो एनामेल का बना होता है। ठीक है, अब देखते हैं ये एनामेल जो है कैल्शियम एपेटाइट का बना होता है। कैल्शियम एपेटाइट जो कि सबसे कठोर पदार्थ है बॉडी में, उसी से बन, मिलके बना होता है एनामेल। तो ये याद रखिएगा, हमेशा एग्जाम में पूछते रहता है कि एनामेल किससे बना होता है, तो कैल्शियम एपेटाइट से बना होता है। बात करें डेंटाइन की, जो कि इंटरनल पार्ट होती है, दांत की इंटरनल यानी भीतरी पार्ट, पार्ट होती है ये डेंटाइन। इसी डेंटाइन से यहाँ डेंटिस्ट बना हुआ है। तो ये डेंटाइन जो है कैल्शियम फॉस्फेट से बना होता है। ये बहुत सारा SSC, GD, Bihar police, railway वगैरह में बहुत बार पूछता है। ये कैल्शियम फॉस्फेट से मिलकर बना होता है डेंटाइन, ठीक है, जो कि इंटरनल पार्ट है। ये दांतों का एक दुश्मन भी है और उस दांतों का दुश्मन हम कहते हैं फ्लोरीन गैस को। ये जो फ्लोरीन गैस है ये दांतों का दुश्मन कहलाता है, क्योंकि फ्लोरीन गैस से दांतों का अवक्षय यानी दांतों का गिरना हो, हो, होता है।
बात करें कि दांत अब जो है दो तरीके से होता है। एक तो होता है Milk teeth, जिसको हम लोग बचपन में कहते हैं दूध का दांत, तो एक दूध का दांत होता है और दूसरा एक होता है अस्थाई टीथ। तो अब देखते हैं Milk teeth को हम लोग तीन नाम से जानेंगे। पहला Milk teeth हो गया, इसी को हम लोग Temporary teeth भी कहते हैं, क्योंकि ये लाइफ टाइम तो होती नहीं है इसलिए इसको टेम्पोररी बोला जाता है। और तीसरा इसको Primary teeth, यानी फर्स्ट स्टेज में यही टीथ निकलता है इसलिए इसे कहते हैं Primary teeth. बात की जाए इसकी संख्या की, तो Milk teeth की संख्या 20 होती है, यानी बच्चों में जो दूध के दांत होते हैं उसकी संख्या 20 होती है। और बात करें ये दूध के दांत जैसे जैसे टूटने लगते हैं तो Permanent teeth निकलने लगते हैं, और Permanent teeth को ही हम लोग Secondary teeth भी कहते हैं, जिसकी संख्या होती है 32, यानी कि 32 सेट दांत होता है। तो अब देखिए एक क्वेश्चन और यहाँ से एराइज हो सकता है कि Milk teeth में 20 और Permanent teeth में 32, तो अगर बात पूछ दी जाए कि मनुष्य के जीवन काल में टोटल कितने दांत निकलते हैं, तो देखिए तब हो जाएगा आंसर 52। कंफ्यूज नहीं होना है कि Milk teeth में तो 20 सेट होता है, परमानेंट में 32 होता है। अब दोनों को ऐड किया जाएगा तब ना होल लाइफ में का निकलेगा, तब हो जाएगा 32 प्लस 20 इक्वल टू 52। तो 52 टीथ जो है एक जीवन काल में हर एक इंसान का 52 दांत होता है। अब हम देखते हैं कि types of teeth यानी दांत कितने प्रकार के होते हैं। तो मेनली दांत चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन? इंसीजर, Canine, Pre-molar और Molar. आइए समझते हैं इंसीजर का मतलब क्या हुआ। इंसीजर का मतलब हुआ, इसी को हिंदी में कृदंत कहते हैं, कृदंत। अब इसका काम देखते हैं। कृदंत का काम है काटने का, काटने का काम करता है कृदंत, ठीक है। अगर इस फिगर को देखें तो एक्चुअली ये इंसान का दांत नहीं है, लेकिन समझाने के लिए हम इसको, इसके Canine को थोड़ा बड़ा बना दिए हैं, ऐसा लग रहा है कि डॉग का दांत है। तो देखिए ये जो फ्रंट वाला दांत होता है, ये हुआ, ये, ये और ये, इसी को हम लोग इंसीजर कहते हैं, जो कि काटने में किसी भी चीज़ को काटने का काम करता है। तो ये देखिए ये अपर टीथ है, एक लोअर टीथ भी होगा, दोनों तरह ना टीथ होता है इंसान में। तो चार ऊपर तो चार नीचे भी हो गया, तो टोटल मिला के कितना हो गया, आठ। तो ऐसे ही बात करें इसकी संख्या की, तो संख्या होती है इसकी कितनी, संख्या हो गई आठ, ठीक है। अब एक और चीज़ होता है जो बहुत इम्पोर्टेंट है, जो कि इसके निक नेम भी कहा जाता है। निक नेम देखिए, इसको हम लोग Nose teeth के नाम से जानते हैं। इंसीजर को Nose teeth के नाम से जाना जाता है। अब Nose teeth को क्यों जाना जाता है, तो देखिए, ये नाक का जो दोनों पार्ट है, इसके ठीक नीचे ये दांत होती है। ये आठों दांत, चार यहाँ और चार नीचे, ये नाक के ठीक नीचे होती है, इसीलिए इसका निक नेम पड़ गया है Nose teeth, ठीक है। तो इंसीजर हम लोग समझ गए। दूसरा है इसमें का Canine, दूसरा होता है Canine, इसको हिंदी में रदनक बोला जाता है। और इसका मेन काम क्या होता है, चीरने फाड़ने में इसका काम होता है, चीरने फाड़ने में, ठीक है। तो चीरने फाड़ने में इसका काम होता है कि कोई भी चीज़, जैसे आप ही देखिए मटन चिकन खाते हैं तो यहाँ से ना चीरा जाता है कि ऐसा ही चीर दिया जाता है, यहाँ से चीरा जाता है। ये दोनों नुकीला दांत जो होता है, फिगर में आइए समझते हैं, ये वाला और ये वाला, यही दोनों दांत होता है जिसको हम लोग Canine बोलेंगे। ये चीरने फाड़ने का काम करता है। तो इसकी भी संख्या की बात की जाए तो दो ऊपर है अपर टीथ में, तो दो नीचे भी होगा, तो इसकी संख्या कितनी हो गई, चार। संख्या की बात की जाए इसकी तो इसकी संख्या हो गई चार, ठीक है। अब देखते हैं इसका भी निक नेम है। अब निक नेम इसका है क्या, इसका निक नेम है कि इसको Eye teeth कहते हैं। देखिए आंख के ठीक नीचे ये दांत मिल जाएगा आपको, आप लोग खुद से अनुभव कर सकते हैं। तो इसको, इसकी संख्या चार हो गई और इसको हम लोग बोलेंगे Eye teeth, Eye teeth हो गया ये, ठीक है। इसका निक नेम हो गया Eye teeth. बात करें अब थर्ड नंबर का, जो इंसीजर हो गया, Canine हो गया, तीसरा नंबर होता है Pre-molar. Pre-molar की अगर बात करें, थर्ड नंबर Pre-molar, तो इसमें कंफ्यूजन होता है सबसे लास्ट में Pre-molar और सबसे लास्ट वाला होता है Molar, तो इसको जरा ध्यान से देखिएगा। Pre-molar की बात की जाए तो Pre-molar जो होता है, यहाँ से देखिए ये वाला जो दांत है, ये दोनों इधर का और दो इधर का, ये हो गया Pre-molar, यानी हिंदी में इसको अग्र चवर्णक कहेंगे, अग्र चवर्णक। इसका काम क्या होता है, चबाने में, चबाने में इसका काम क्या होता है। इसकी संख्या की बात की जाए तो दो इधर दो इधर, चार और चार नीचे, तो टोटल मिला के कितना हो गया, आठ। इसकी संख्या हो गई आठ। संख्या की बात की जाए इसकी Pre-molar की तो आठ हो गई। इसका भी निक नेम होता है। अब इसका निक नेम क्या होता है, चूंकि ये गाल के जस्ट नीचे होता है इसलिए इसको Cheek teeth कहा जाता है, इसको कहते हैं Cheek teeth, अब देखिए इसमें एक सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या है कि ये जो दांत है Pre-molar, ये चाइल्ड में एब्सेंट होता है, बच्चों में ये दांत होता ही नहीं है। तो इसको सबसे बात ध्यान में रखिएगा कि ये बच्चों में यानी चिल्ड्रेन में ये क्या होता है, एब्सेंट होता है, ये दांत बच्चों में नहीं होता है। ठीक है, अब बात करते हैं Molar की, जो लास्ट है। ये Molar की अगर बात की जाए, जो कि चौथा नंबर है हमारा Molar, तो ये Molar की अगर बात की जाए तो देखिए क्या होता है। Molar ये लास्ट वाला होता है, वन टू थ्री, फिर इधर से वन टू और थ्री, ये लास्ट तीन वाला दांत, तीन ठो इधर तीन ठो इधर, छः, और चूंकि अपर जो अपर टीथ है, लोअर टीथ में भी तो छः होगा, तो टोटल मिला के हो गया बारह। इसकी संख्या कितनी हो गई, बारह। तो Molar जिसको हम लोग चवर्णक बोलते हैं, इस चवर्णक की टोटल संख्या कितनी हो गई, संख्या हो गई बारह। ठीक है, तो बारह संख्या हो गई। इसका भी काम क्या है, चबाने में काम है। इसी को, इसी को हम लोग देखते हैं तो इसी Molar को हम लोग Wisdom teeth बोलेंगे। देखिए इसको हम लोग Wisdom teeth बोला जाता है, Wisdom teeth. अब देखिए आप लोग गांवों में सुने होंगे, बड़े बुजुर्ग लोग कहते हैं कि अक्ल का दाढ़ यानी अक्ल का दांत, तो अक्ल, अक्ल का दांत यही होता है Molar, जो कि बड़े होने तक भी निकलते रहता है। इसी को Wisdom teeth यानी अक्ल दाढ़ भी कहते हैं, अक्ल दाढ़ भी कहा जाता है इसको, यानी अक्ल का दाढ़ यानी बुद्धि होता है, इसलिए Wisdom teeth कहा जाता है। तो इसकी संख्या हम लोग ट्वेल्व देख लिए। इसकी संख्या अगर बच्चों में देखा जाए तो देखिए इधर से one two three, one two three होता है ना, तीन ठो ऊपर और फिर तीन नीचे छः और फिर छः उस साइड बारह। तो बच्चों में अगर बात की जाए तो इसकी संख्या बच्चों में देखें तो देखिए क्या होता है, थर्ड Molar जो होता है वो एब्सेंट होता है, बच्चों में होता ही नहीं है। ये तीसरा नंबर नहीं होता है, तीसरा इधर से भी नहीं। तो देखिए एक दो तीन चार, चार ऊपर और फिर चार ही नीचे, यानी कि आठ। बच्चों में कितनी होती है, आठ। ठीक है, अब समझ गए हम। Incisors को कृदंत बोलते हैं, जो कि काटने में काम करता है। संख्या इसकी आठ होती है, बच्चों में भी सेम ही होती है, आठ ही होती है। इसको, इसका निक नेम हम लोग Nose teeth कहते हैं, क्योंकि ये नाक के जस्ट नीचे पाया जाता है, इसलिए Nose teeth कहा जाता है। सेकंड नंबर होता है Canine. तो Canine की बात करें तो Canine को रदनक बोलते हैं, जिसकी संख्या चार होती है, जिसका काम चीरने फाड़ने में होता है। ठीक है, बच्चों में भी ये संख्या सेम ही होती है। इसका निक नेम Eye teeth होता है, क्योंकि ये आंख के ठीक नीचे पाया जाता है, तो इसको Eye teeth से रिप्रेजेंट करते हैं। थर्ड नंबर देखते हैं Pre-molar. तो Pre-molar क्या होता है, उसको चबाने का काम में यूज किया जाता है, अग्र चवर्णक उसको कहा जाता है और उसकी संख्या भी होती है आठ। ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि ये बच्चों में Pre-molar नहीं होता है, बच्चों में Pre-molar होता ही नहीं है, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। और इसको हम लोग Cheek teeth कहते हैं, चूँकि ये गाल के जस्ट साइड में पाया जाता है इसलिए Cheek teeth इसका निक नेम है। लास्ट बट not least इसको देखेंगे कि Molar क्या है। Molar को चवर्णक कहेंगे। इसकी संख्या की बात की जाए तो ट्वेल्व यानी कि बारह होती है इसकी संख्या। बच्चों में थर्ड Molar एब्सेंट होने के चलते बच्चों में इसकी संख्या हो जाती है आठ। ठीक है, इसी को Wisdom teeth या अक्ल दाढ़ कहेंगे। क्लियर। तो देखिए इस तरह से हम लोग इंसीजर, Canine, Pre-molar और Molar पढ़ लिए, इसकी संख्या भी हम लोग देख लिए। फाइनली हम काउंट करके देखते हैं, एक साइड देखते हैं चाइल्ड में, इन चाइल्ड, और एक साइड देखते हैं एडल्ट में। ठीक है, तो बच्चों में इंसीजर की संख्या कितने हम लोग पढ़े थे, आठ। चलिए Canine की संख्या बच्चों में कितनी थी, चार, जो कि सेम ही थी। Pre-molar की संख्या कितनी थी, तो बच्चों में Pre-molar एब्सेंट था तो जीरो, और Molar की संख्या चूंकि थर्ड Molar एब्सेंट था तो वहाँ भी हो जाती है आठ। टोटल इसको काउंट करेंगे तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी, ट्वेंटी हो गया। बात करें एडल्ट में तो कृदंत हमारा जो इंसीजर है वो उसकी संख्या है आठ, Canine की संख्या चार, Pre-molar की संख्या कितनी है आठ, और Molar की संख्या कितनी है बारह। टोटल अगर काउंट करें तो कितना हो जाएगा, थर्टी टू। तो देखिए यही हम लोग पहले पढ़े थे कि Milk teeth में कितना दांत होता है, बीस, जबकि Permanent teeth में बत्तीस। ठीक है, दांत के बारे में अच्छी तरह से समझ गए, उसके टाइप्स देख लिए, चार टाइप्स को होते हैं, Milk teeth, Permanent teeth, ये सब देख लिए। इस अब लगभग लगभग ये सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए दांत के बारे में। अगला चैप्टर हम लोग देखेंगे जीभ के बारे में, टोंग के बारे में, फिर हम लोग ईयर के बारे में देखेंगे। तो दोस्तों इसको शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। दो धन्यवाद।